हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी नए नए वर्ड सीखना चाहते हो, अपनी वोकेबलरी को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो और इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। यहाँ पर इससे कह रही है कि तुम हमेशा अपने चुटकुलों से मूड खुश कर देते हो, यानी मूड को ज़्यादा खुश कर देते हो अपने चुटकुलों से। तो बता रही है कि you always light up the mood with your jokes. तो जब भी कोई ऐसे जोक मारता है जिससे आप खुश हो जाते हो तो इंग्लिश में हम कह सकते हैं कि you always light up the mood, यानी तुम हमेशा मूड को खुश कर देते हो विद your jokes, अपने जोक से। तो इसीलिए हम लाइट अप का यूज़ करेंगे। आज सुबह से ही मेरा मूड ख़राब था। इंग्लिश में हम कह सकते हैं कि सिंस this morning, यानी आज सुबह से ही। This morning यानी आज सुबह से, सिंस this morning आज सुबह से ही। I have been in a bad mood, मैं बेकार मूड में हूँ यानी बुरे मूड में हूँ आज सुबह से ही। Since this morning I have been in a bad mood. या कुछ लोग ऐसे बोल देते हैं कि I have been feeling down. जब भी कोई बोलता है फीलिंग डाउन तब भी आप समझ जाना उसका कहने का मतलब ये है कि मैं आज अच्छा सा महसूस नहीं कर रही, मेरा मूड सा ख़राब है। I have been feeling down since this morning, I have been feeling down since this morning, यानी आज सुबह से ही, सुबह से लेकर अब तक, इसलिए हम have been का यूज़ कर रहे हैं, यानी काफ़ी टाइम से ऐसा ही है। तो I have been feeling down since this morning, आज सुबह से ही मेरा मूड ख़राब था। लेकिन तुमने सच में अपने जोक से मूड खुश कर दिया। But your joke lifted my mood. Lifted my mood का भी यूज़ कर सकते हैं, लाइट अप का भी। तो वो कह रही है कि but your jokes lifted my mood, लेकिन तुम्हारे जो जोक ने ना मेरे मूड को उठा दिया, कहने का मतलब है खुश कर दिया। मैं इस समस्या का एक अचूक समाधान चाहिए। यहाँ पर इससे कह रहा है कि हम दोनों को, यानी हमें इस समस्या का एक अचूक समाधान चाहिए। तो एक वर्ड का भी हम यूज़ करते हैं इनफेलेबल। इनफेलेबल का मतलब होता है अचूक। तो यहाँ पर कह रहा है कि we need an infallible solution to this problem. We need an infallible solution to this problem, यानी हमें एक इनफेलेबल सोल्यूशन चाहिए इस समस्या का, इस प्रॉब्लम का। इनफेलेबल मतलब अचूक, ऐसा समाधान जो चूके ना, बिल्कुल अचूक हो, जो फेल ही ना हो, इसके कहने का मतलब है। We need an infallible solution to this problem, हमें इस समस्या का अचूक समाधान चाहिए। तो यहाँ पर ये कह रहा है इसकी बात सुनकर, I have come up with a fantastic plan to tackle this problem, यानी किसी प्रॉब्लम से निपटना, उसका सामना करना, तो हम टैकल का यूज़ कर सकते हैं। I have come up, come up एक फ्रेजल वर्ब होती है। जब भी आप कोई प्लान बनाते हो, कुछ आइडिया आता है, कुछ सोचते हो, तो आप बोलते हो I have come up with a plan, I have come up with an idea. तो यहाँ पर कह रहा है कि I have come up with a fantastic plan, यानी मेरे पास एक ज़बरदस्त प्लान है टू टैकल this problem, इस प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए, यानी इसे से निपटने के लिए, इसे ख़त्म करने के लिए। कुछ लोग टैकल की जगह ऐसे बोल सकते हैं कि I have made a superb plan to address this challenge. Address, किसी चैलेंज को एड्रेस करना है, उसका सामना करना, उससे निपटना। तो यहाँ पर कह रहा है कि I have made a super plan to address this challenge. या तो मेड की जगह आप कहोगे I have come up, है ना, या आप कहोगे I have made a super plan to address this challenge, यहाँ पर टू टैकल this problem.
मेरा मानना है मेरा प्लान अचूक है और कामयाब होगा। आगे कह रहा है कि I believe my plan is infallible and will succeed. I believe my plan is infallible and will succeed, यानी मेरा मानना है जो मेरा प्लान है वो अचूक भी हो और कामयाब भी होगा। I believe my plan is infallible and will succeed. देखते हैं फ्रेंड्स, इन दोनों की बात सुनकर ये कह रहा है कि तुम्हें लगता है तुम्हारा प्लान अचूक है लेकिन इसमें कमी हो सकती है। अब इसे इंग्लिश में बोलेंगे you think your plan is infallible but it might have flaws. Flaws का क्या मतलब होता है? खामियां। कह रहा है कि you think your plan is infallible, तुम्हें लगता है तुम्हारा प्लान अचूक है, इनफैलेबल है, but it might have flaws, लेकिन इसमें कमी हो सकती है। कॉन्फिडेंस अच्छा होता है लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस नहीं। कह रहा है कि having confidence is great but being overly confident isn't. Having confidence is great, confidence होना अच्छी बात है, but being overly confident isn't, लेकिन ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो जाना अच्छा नहीं होता। तुम्हारा ये प्लान फेल होने की संभावना है। अब किसी चीज़ की संभावना होना, इसके लिए हम बोलते हैं लाइकली, और संभावना ना होना हम बोलते हैं अनलाइकली। तो अब दोनों का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि तुम्हारा ये प्लान फेल हो सकता है, your plan is likely to fail, your plan is likely to fail, यानी संभावना है इसके फेल होने की, your plan is likely to fail. यहाँ पर ये लड़की कह रही है कि ऐसा होने की संभावना नहीं है। अब संभावना होने की है तो लाइकली, नहीं है तो अनलाइकली। तो कह रही है कि ऐसा होने की संभावना नहीं है, it's unlikely to happen, it's unlikely to happen. ये इन दोनों की हिम्मत बढ़ा रही है, ये तो इनकी हिम्मत तोड़ रहा है। कह रहा है कि your plan is likely to fail, यानी तुम्हारा प्लान फेल होने की संभावना है, लेकिन लड़की कह रही है कि it's unlikely to happen, ऐसा होने की संभावना नहीं है, it's unlikely to happen, ऐसा होने की संभावना नहीं है। यहाँ पर सॉरी मैं इसकी हिंदी लिखना भूल गया, तो यहाँ पर सेंटेंस चेंज हो गया। आगे कह रही है कि unlike you I don't prefer making someone sad, यानी उस लड़के से कह रही है जो उन दोनों का दिल तोड़ रहा है, उन दोनों बच्चों का, उससे कह रही है कि unlike you I don't prefer making someone sad, यानी मैं तुमसे अलग हूँ, तुम्हारी तरह नहीं, अब मैं किसी का दिल दुखाना नहीं चाहती, मुझे पसंद नहीं है, I don't prefer, मैं पसंद नहीं करती, मेकिंग समवन सैड, किसी को सैड करना, किसी का दिल दुखाना। तुम्हें इनका हौसला तोड़ने की बजाय इनकी हिम्मत बढ़ानी चाहिए। You should boost their courage rather than breaking their spirits, यानी तुम इनकी जो हिम्मत तोड़ रहे हो ना, ऐसा नहीं करना चाहिए। You should boost their courage, तुम्हें इनकी हिम्मत बढ़ानी चाहिए, rather than breaking their spirits, इनकी हिम्मत तोड़ने की बजाय। तुम्हें किसी का पक्ष नहीं लेना चाहिए। इंग्लिश में बोलेंगे you shouldn't take sides, you shouldn't take sides, यानी तुम्हें किसी की साइड नहीं लेना चाहिए, किसी का पक्ष नहीं लेना चाहिए। You shouldn't take sides. तुम्हें निष्पक्ष रहना चाहिए। You should remain impartial. Impartial का क्या मतलब होता है? निष्पक्ष, यानी किसी का पक्ष ना करो। जब आप किसी के दो के बीच में फैसला करते हो, चाहे एक तुम्हारा भाई क्यों ना हो, वहाँ पर आपको इम्पार्शियल रहना होगा, यानी निष्पक्ष रहना होगा, किसी का पक्ष नहीं करना। तो यहाँ पर इसलिए कह रही है कि you should you shouldn't take side, तुम्हें किसी की साइड नहीं लेनी चाहिए। You should remain impartial, तुम्हें निष्पक्ष रहना चाहिए।
आगे देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बोल रही है कि इससे पहले कि भूखे मरने की नौबत आए कोई नौकरी ढूंढ लो। इस इंग्लिश में बोलेंगे find some job before you have to starve. Find some job before you have to starve, यानी इससे पहले कि भूखे मरने की नौबत आए कोई नौकरी ढूंढ लो। Find some job before you have to starve. तुम्हें कोई अंदाज़ा भी है मेरी सैलरी से गुजारा करना कितना मुश्किल है? इस इंग्लिश में बोलेंगे do you have any idea how difficult it is to get by on my salary. कह रही है कि do you have any idea, तुम्हें कोई आइडिया भी है, तुम्हें कोई अंदाज़ा भी है, how difficult it is, कितना मुश्किल है, to get by on my salary, मेरी सैलरी से गुजारा करना। तो बता रही है कि तुम्हें कोई अंदाज़ा भी है मेरी सैलरी से गुजारा करना कितना मुश्किल है। इसकी सैलरी बहुत कम आती है, इसलिए कह रही है कि do you have any idea how difficult it is to get by on my salary. अगर तुम पर हमला हुआ होता तो तुम क्या करते? तो यहाँ पर कोई लड़की, इसने किसी को मारा है बहुत ज़्यादा क्योंकि इस पर उस किसी ने हमला कर दिया था। तो कोई इससे कह रहा है कि तुमने ऐसा क्यों किया, तो कह रहा है कि अगर तुम पर हमला होता तो तुम क्या करते। तो इस तरीके से जब भी हम बोलते हैं कि तुम मेरी जगह होते तो तुम क्या करते, ऐसा होता तो तुम क्या करते, इस तरीके के सेंटेंस हम हमेशा सेकंड कंडीशन सेंटेंस में बनाते हैं। जैसे कि यहाँ पर ही कह रहा है कि what would you do if you were attacked, what would you do if you were attacked, यानी अगर हमला तुम पर होता तो तुम क्या करते। What would you do if you were attacked, अगर तुम मेरी जगह होते तो क्या तुम ऐसा नहीं करते। कह रहा है कि if you were me, if you were me, ये कहने का मतलब है कि अगर तुम मेरी जगह होते। इस तरीके से बोल सकता है कि if you were in my shoes, यानी अगर तुम मेरी जगह होते, या आप इस तरीके से बोल दो if you were मी, अगर तुम मेरी जगह होते, wouldn't you do the same, क्या तुम ऐसा नहीं करते। If you were me wouldn't you do the same, यानी अगर तुम मेरी जगह होते तो क्या तुम ऐसा नहीं करते।